जहिन बच्चों, आज हम लोग इस लेक्चर के माध्यम से क्लास नाइन का जो दूसरा चेप्टर है बहुपद जिसको इंग्लिस में हम लोग पोलिनोमियल कहते हैं, इसके अबजेक्टिव कोईशन को स्वालब करने जा रहे हैं और यह अबजेक्टिव कोईशन आप लोगों के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट रहेगा, क्योंकि एक्जाम में आप लोगों को सिर्फ अबजेक्टिव प्रोब्लम ही पूछे जाएंगे तो आईए हम लोग सुरू करते हैं अबजेक्टिव प्रोब्लम को बनाना और इसको बनाने से पहले हम लोग कुछ बेसिक कॉंसेप्ट को रिभाईज करेंगे अतब इसके बाद अबजेक्टिव प्रशन को हम लोग सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आपको ये ध्यान में तो जरूर होगा कि बहुपद हम लोग किसको कहते हैं जिसको इंगलीस में polynomial कहते हैं तो एक BGA बेंजयक जिसमें चर का घात पूर्ण संख्या हो उसको हम लोग क्या कहते हैं बहुपद कहते हैं जैसे X पर पावर 2 प्लस 1 लिख दियें तो यहां X आपका चर हो गया और इस पर घात जो है 2 एक पूर्ण संख्या है तो इसलिए ये बहुपद हो गया अगर मौन लिजे X स्क्वाइर प्लस X प्लस 1 आपका रहे तो इसमें हर एक चर पर घात हमारा क्या होना चाहिए पूर्ण संख्या होना चाहिए ध्यान दिजिएगा अगर हम X क्यूब प्लस X स्क्वाइर प्लस X पर पावर यहां हाफ डाल दें तो यह हाफ जो है आपका प बहुपद नहीं होगा, क्लास में आप लोग बहुत बढ़ियां तरीके से इस चीज को पढ़े होंगे, उमीद करते हैं कि आप लोग याद रखे होंगे उस चीज को, यहां पर मैं सौट में बता कर ही आगे बढ़ रहा हूँ, इसके बाद आपका बहुपद है, बहुपद ज बहुपद को हम लोग एक पदी बहुपद कहते हैं, अब जैसे देखिए इसमें दो पद हैं सिर्फ तो दो, दुवी पद बहुपद हो गया, इसमें आपका थ्री पद हैं, मान लीजिए एकस स्क्वाइर प्लस उन इस तरह से दिया हुआ है, तो यह एक पद, यह दूसरा बहुपद यह आपका तीसरा पद, तो यह तृपद बहुपद हो गया, इसके बाद घहात के आधार पर आप लोग रेखिक बहुपद, द्विघाती बहुपद, और त्री घाती बहुपद अल्यड़ी पढ़ चुके हैं, रेखिक बहुपद में हमेशा घहास हमारा 1 होता ह जैसे X पर पावर 1 है आपका द्विघाती बहुपद में X पर पावर आपका हमेशा 2 होता है तो इस तरह से यहां देखिए अधिक्तम घात जो है इसका 2 है तो यह द्विघाती बहुपद हो गया त्री घाती बहुपद होने के लिए आपका चर पर अधिक्तम घात हमको 3 चाह अलाबे आपको याद रखना है सुन्य बहुपद सुन्य बहुपद जो होता है सिर्फ सुन्ना को हम लोग जीरो को जो है हम लोग सुन्य बहुपद कहते हैं और अचर बहुपद क्या होता है तो कोई भी संख्या जैसे फोर हम लिख दिये एट लिख दिये हंड्रेड लिख द यानि कि यहां पर इसको थोड़ा सा चेंज भी किया जा सकता है GX, QX इस तरह से भी हम लोग कभी कभी denote करते हैं लेकिन जब आपको पहली बार denote करना पड़े तो हमेशा आप PX को ही यूज कीजिएगा इसके अलाबे आपको पता होगा बहुपद का सुन्यक क्या होता है और सेस्फल प्रमय क्या होता है, गुननखंड प्रमय क्या होता है अगर ये सब को नहीं जानते हैं तो मेरे चैनल पर इस सभी का वीडियो एवलेवल है आप उसे जाके डिटेल में देख सकते हैं तो अब हम लोग बढ़ते हैं इसके objective question के तरफ तो objective question में हमारा सबसे पहला नम्मर का जो problem आप देख रहे हैं यहां पर आपका दिया गया है कि इसमें से कौन एक चर वाला बहुपद है तो एक चर वाला बहुपद जिसमें एक चर हो जैसे यहां देखिए यहां पर 2X प्लस 3Y है तो X भी और Y भी दो गोचर हो गया X प्लस Y है तो इसमें दो गोचर हो गया यहां देखिए 2 नम्मर में सिर्फ X ही है आपका और Y नहीं है तो इसलिए 2 नम्मर जो हो जाएगा आपका एक चर वाला बहुपद हो जाएगा उसके बाद कहता है कि निमलिखित में से कौन एक बहुपद है तो बहुपद जो भी होगा उसमें चर का घात जो होता है वो आपका पूर्ण संख्या होता है तो पूर्ण संख्या यही सब पूर्ण संख्या हो गया अब यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर पहला नमर नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर चर पर घात माइनस एक है आपका, उसके बाद तीसरा नमर देखते हैं, तो चर का घात पांच है, चार है और एक है, फोर एक्स लिखा हुआ है, तो इसका मतलब एक पावर है, तो देखिए 5 है और उसके बाद 4 है आपका और उसके बाद यहाँ पर 1 है तो यह सभी जो है पूर्ण संख्या होती है तो इसलिए 3 नम्मर हमारा सही आंसर हो जाएगा और यहाँ पर देखिए क्यों नहीं होगा चुकि रूट x है इसमें x पर अगर रूट आ जाए तो इसका मतलब होता है x पर पाबर आधा यह जो हाप है आपका पूर्ण संख्या नहीं है पूर्ण संख्या नहीं है इसलिए यह आपका बहुपद नहीं होगा इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं देखते हैं question number 3 को तो question number 3 में हमरा दिया हुआ है कि निमलिखित में से कौन एक चर में बहुपद है एक चर यहाँ पर देखिए यह आपका बहुपद तो है नहीं यह जो है आपका पहला नमर यह बहुपद है पहला नमर आपका 4x square minus 3x plus 7 है x पर जो भी घात देख रहे हैं सभी आपका क्या है पूर्ण संख्या है अब यहाँ पर देखिए 3t root t है तो root t जैसे गुशा तो 3 into t पर पाबर हाप हो गया यह हाप जो है आपका पूर्ण संख्या नहीं है तो 2 नमर नहीं हो सकता है यहाँ पर y plus 2 by y है तो इसका मतलब हो गया कि y plus 2 into y पर पाबर minus 1 y हमरा उपर जाएगा तो यहाँ minus पाबर आ जाएगा इसी लिए यह भी नहीं है और इसमें भी वही condition है यह भी नहीं है तो यही answer जो हो जाएगा हमारा 1 हो जाएगा इसके बात question number 4 में हम क्या देखते हैं निमलिखित में से कौ बहुपद हैं तो भहिया इस तरह का condition जहाँ x नीचे आ जाए तो वह बहुपद नहीं होगा कहीं अगर x पर पावर minus में आ जाए जैसे minus 2 है यहाँ पर तो यह भी आपका बहुपद नहीं होगा अगर कहीं root x पर root आ जाए देख रहे ना root x आ जाए तो x पर पावर minus 1 हो गय तो यह भी आपका बहुपद नहीं होगा तो कौन सा आंसर हो जाएगा इन में से कोई नहीं हमारा आंसर हो जाएगा अब कहता है पाँचमा नंबर निम्ड में कौन बहुपद हैं तो बहुपद तभी होगा जब हम देखेंगे कि root पर किसी नहीं है ये चीज नहीं हो x पर power negative में नहीं हो आपका X पर power जो है fraction नहीं हो P बटे Q के रूप में नहीं हो तो यह सब condition में बहुपद नहीं हो सकता है X पर power 0 हो या 1 हो या 2 हो आपका या 3 हो आपका या 0, 1, 2, 3 पावर आएगा तो हम बहुपद कहेंगे तो यहां हम क्या देख रहे हैं कि सिर्फ यहां 3 में हम देख रहे हैं X पर power 1 है यहां पर कहिएगा सर रूट 3 है तो रूट 3 तो चर नहीं है 3 जो है आपका चर नहीं है और जब भी घात की बात होती है तो चर पर ही घात की बात होती है तीन जो है आपका अचर है क्या है अचर है तो अचर पर कुछ भी पावर रहे उससे कोई मतलब नहीं है आपको तो इसी लिए इसका आंसर थ्री हो जाएगा अब इसके बाद 6 नम्मर में निमलखित में से कौन एक चर बहुपद है तो यहाँ पर जो है हम देख रहे हैं यहां रूट आ गया तो यह बहुपद नहीं होगा इसमें 1 बटे एक्स हो गया तो यह भी बहुपद नहीं होगा यहाँ पर 2 पर पावर 2, 2 एक्स पर पावर 2 है, 5 एक्स है, माइनस 3 है तो इसमें सब चर पे हम देख रहे हैं पावर जो है आपका पूर्ण संख्या है तो इसी लिए यह आपका बहुपद हो जाएगा साथ नम्मर में क्या कहता है, साथ नम्मर में कहता है कि इसमें से कौन बहुपद नहीं है तो भाईया यह बहुपद है आपका और यह भी आपका बहुपद है, यह भी आपका बहुपद है, सब पे पावर सभी चरों पर पावर पूर्ण संख्या ही हमको मिल रही है लेकिन यहां टू बटे वाई होने के चलते यह वाई प्लस टू वाई पर पावर माइनस वन हो जाता है जब यह उपर जाएगा तो माइनस वन पावर हो जाएगा तो इसी लिए यही एक हमारा सही आंसर मिलेगा जो कहा कि इसमें से कौन बहुपद नहीं है नहीं है तो यही नहीं है बहुपद यही हमारा सही अंसर हो जाएगा इसके बाद हम लोग देखते हैं इसमें से कौन बहुपद नहीं है वही बात कह रहा है तो यह वाला बहुपद नहीं है आपका जिसमें चर जो है आपका नीचे चला आया तो यह two नमर आपका बहूपद नहीं है इसके बाद निमलीखित में से कौन बहूपद नहीं है वही बात है भहिया यहाँ पर देखिए यह फिर X नीचे चला आया जहां X नीचे आ जाएतो वो बहूपद नहीं होगा और पूछ भी रहा है कि बहूपद नहीं है तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? थ्री नमर हो जाएगा इसके बाद हम 10 नमर में पूशता है निमलीखित में से कौन सा बहु पद? दूई पद है दूई पद कहने का मतलब दूगो पद इसमे एगो पद है इसमे एक, दो, तीन पद है तो यह भी नहीं होगा इसमें एक दो तीन पद है यह भी नहीं होगा इसमें एक दो पद है तो थ्री नम्मर जो है हमारा सही हो जाएगा तो तीन पद हो गया अब फिर कहता है निम्न बहुपद में से कौन दूई पद है तो दूई पद दो पद वाला यहीं पर हमको दिख रहा है एक पद दो पद इसमें तीन पद है इसमें भी आपका तीन पद है इसमें भी आपका एक पद है तो इसलिए यह आपका बहुपद दुईपद बहुपद यही वला हो जाएगा इसके बाद आपका question number 12 इसमें कहता है निम्न में कौन राइखिक बहुपद है तो राइखिक बहुपद हम लोग जानते हैं कि जिसमें घात एक हो तो यहां देखिए घात तीन है एक्स पर घात कितना है तीन है तो यहां नहीं होगा यहां पर एक्स पर घात दो है तो यहां भी नहीं होगा इसमें भी एक्स पर घात तीन आ गया है तो यहां भी नहीं होगा इसमें एक्स का घात वन है इसलिए यह हो जाएगा रैखिक बहुपद में याद रखिए कि घात जो होता है वो एक होता है इसके बाद तेरे नम्मर में निम्न में कौन दूई घाती बहुपद है तो दो घात वाला एक्स पर घात देखिए यहां पर तीन है तो यह नहीं होगा आपका एक्स पर यहाँ पर देखिए कुछ नहीं तो घात वन है यह भी नहीं होगा यहाँ पर टी पर घात वन है तो यह भी नहीं होगा इसमें दूई घाती कहने का मतलब कि दो घात होना चाहिए तो यहाँ पर देखिए दो घात मिल रहा है अधिकतम घात तो इसलिए यह 3 नम्मर हमारा आंसर हो जाएगा फिर 14 नम्मर में कहता है कि निम्न में कौन दुई घाती बहुपद है उसी तरह से हम लोग यहां देख रहे हैं 2 घात वाला तो यही दुई घाती बहुपद हो जाएगा फिर कहता है कि पंद्रें में निम लिखित में से कौन त्री घाती बहुपद है तीन घात वाला इसमें भी तीन घात नहीं है इसमें हमारा तीन घात दिखरा है तो यही हमारा आंसर हो जाएगा फिर पूछता है 16 नमबर में निमलिखित में से कौन त्री घाती बहुपद है तो कौन त्री घाती बहुपद है यह देखिए यहां भी दूए घात है X पर पावर 2 है, यहाँ पर भी Y पर पावर 2 है, तो यह भी नहीं होगा, तीन घात वला चाहिए, तो तीन घात देखिए यहाँ पर है, X पर पावर 3 है, और यहाँ X पर पावर 1 है, तो यह हमारा सही अंसर हो जाएगा, इसके बाद देखिए बहुपद इतना का घात क्या है, तो घात देखिए यहां x पर power 3 भी है, x पर power 2 भी है, x पर power 1 भी है, तो जो सबसे बड़ा घात होता है, जैसे यहां पर हमारा power 3 है, तो 3 इसका घात हो जाएगा, तिरी घाती हो जाएगा, फिर बहुपद 18 में देखिए क्या कह रहा है, 4-y का square है, इसका घात कितना हो जाएग तो इसका घात हमरा 2 हो जाएगा, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे देखते हैं यह question number आपका 19, तो 19 में देखिए क्या कह रहा है, कि 5-t-root 7 का घात क्या होगा, तो यहां देखिए t पर कुछ नहीं है, power 1 समझेंगे, तो इसका जो घात हो जाएगा, आपका क्या हो ज जाएगा, उसके बाद 19 के बाद हम लोग 20 नमर देखते हैं, तो 20 नमर में हमको कहता हैं कि 5y पर पावर 6 माइनस 4y का स्क्वाइर, माइनस 6 का घात क्या हो जाएगा, तो घात तो हम 2 भी देख रहे हैं और 6 भी देख रहे हैं, लेकिन जो बड़ा होगा, उसी को घात तो इसका घात हमारा 6 हो जाएगा, इसके बाद हमारा 21 नमर का question, तो 21 नमर में x पर पावर 5 है, माइनस x पर पावर 4 है, प्लस 3 है, इसका घात कितना है, तो इसमें 5 भी घात है, 4 भी घात है, लेकिन जो सबसे बड़ा होगा, उसी को हम लोग घात मानेंगे, तो यहाँ पर 5 गात हो जाएगा, 22 नमर में देखे क्या कह रहा है, कि यह आपका 2 माइनस y का square माइनस y पर पावर क्यूब माइनस प्लस 2y पर पावर 8 है, और इसका घात क्या होगा, तो ठीक उसी तरह से इसका घात आपका 8 हो जाएगा, क्योंकि सबसे बड़ा पावर आपका 8 है, 23 नमर मे गात क्या है, तो इसका भी गात आपका क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, सबसे घड़ा बड़ा गात आपका फोर है, 24 नमर में क्या कह रहा है, तो 24 नमर में हम देख रहे हैं, कि x square है, माइनस 3 x का cube है, माइनस 5 x है आपका, तो इसमें देखिए एक जगा घात तू भी द देख रहे हैं, तो इसका गहात कितना हो जाएगा, इसका थिरी हो जाएगा, जो सबसे बड़ा होगा हम रहा, उसके बाद क्वेस्चन नम्मर पचीस में हम लोग देखते हैं क्या कह रहा है, तो पचीस में सुन्नी बहुपद का गहात क्या होता है, तो सुन्नी बहुपद का गहात जो होता है भाईया ये आपका परिभासित नहीं है है न देखे सुन्नी को ही हम लोग सुन्नी बहुपद काते हैं सुन्नी को ही हम लोग सुन्नी बहुपद काते हैं अगर किसी बहुपद पर किसी चर पर पावर अगर हम जीरो डालते हैं तो इसका मतलब वन होता है ये one भी नहीं है constant भी नहीं है तो इसी लिए इसको जो है हम लोग क्या कहते हैं परिभासित नहीं है याद रखिएगा इस unique type का problem है आपका अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं अब देखिए यहां पे क्या कहता है आपको यहां पे कह रहा है कि सो घात वाला एक पदी बहुपद एक पदी एक ही पद होना चाहिए देखिए यहां पर जो है minus में है तो यह नहीं होगा यहां पर भी नीचे चलाया यह भी नहीं होगा और यह भी नहीं होगा जो भी होगा आपका two number हो जाएगा x पर घात hundred हो गिया तो यह 100 घात वाला बहुपद हो जाएगा अपका इसके बाद देखे 35 घात वाला दूई पद धियान दिजेगा दूई पद दो पद होना चाहिए इसमें देखे 2 पद है इसमें देखे 2 पद है लेकिन माइनस पावर आ गया है इसमें एके पद है इसमें भी आपका एक ही पद है तो यही 3 नमर हमारा अंसर हो जाएगा इसके बाद क स्क्वाइर का गुनांक एक्स स्क्वाइर देखो कहां दिख रहा है यहां पर दिख रहा है इसके साथ जो गुनक होगा उसी को हम लोग गुनांक कहते हैं तो यहां पर इसका गुनांक जो हो जाएगा एक्स स्क्वाइर का गुनांक माइनस फाइब हो जाएगा क्योंकि यहां पर इसके साथ माइनस 5 है इसके बाद 30 नम्मर में देखिए क्या कहता है 30 नम्मर में 2x पर पावर 3 माइनस 5x का स्क्वाइर माइनस 2x प्लस 5 में x पर पावर 4 का गुनांक आपको निकालना है तो भाईया ये क्या बुडवक वाली बात है x पर पावर 4 इसमें हैं ही नहीं जब जो चीज इसमें हैं ही नहीं और उसका गुनांक आपको कहता है तो सीधा उसको 0 कर दीजिए क्या कर दीजिए आप 0 कर दीजिए तो यही 0 इसका आंसर हो जाएगा इसके बाद 31 नम्मर में हमरा क्या कहता है कि X स्क्वाइर का गुनांग जैसे देखिए 2 प्लस X स्क्वाइर अब प्लस X दिया गया है इसमें X स्क्वाइर का गुनांग आपको निकालना है तो इसका गुनांक देख लीजिए x square के साथ कुछ नहीं दिख रहा है तो 1 समझिए तो इसका गुनांक हो जाएगा 1 तो 1 हमारा यहां पर दिख रहा है तो यही हमारा सही आंसर हो जाएगा 32 नंबर में हम क्या देख रहे हैं कि 2 है minus x square है plus x का cube है इसमें x square का गुनांक आपको लिखना है तो x square का गुनांक देखते हैं x square के साथ क्या है minus है तो यहां कुछ नहीं है तो 1 से गुना कर सकते हैं इसको कोई फरक नहीं पड़ता है 1 से गुना कर दिए तो इसको minus 1 लिखेंगे खाली minus नहीं लिख सकते, देखे, x square के साथ खाली minus दिख रहा था, लेकिन इसको हम क्या लिखेंगे, minus 1 लिखेंगे, 33 नंबर में देखे, क्या कह रहा है, तो 33 नंबर में हमरा क्या है, πाई बटे 2x का square, प्लस x में x square का गुनांग, x square का गुनांग हमको निकालना है, तो x square का गुनांग, देख लिजी, x square के साथ कौन है, πाई बटे 2 है, गुना किया हुआ, तो यहाँ πाई बटे 2 हो जाएगा, πाई बटे 2 हमारा कहां है, यहाँ है, दू नंबर पाई बटे 2, इसके बाद 34 नंबर में देखे, क्या कह रहा है, कि यहाँ आपका root 2x minus 1 में, x square का गुनांग, x square का गुनांग आपको निकालना है, तो x square का गुनांग भाईया, 0 हम लिखेंगे, क्यों, क्योंकि इसमें x square वाला term है ही नहीं, जो term मौझूद ही नहीं हो, और उसका गुनांग निकालने के लिए कह दे, तो उसका गुनांग 0 लिखिए, जैसे, अगर हम देख को हम x square से गुनांग कर दियें, तो कोई फरक नहीं पड़ता है, तो इसलिए हमारा जो है, x square के साथ क्या आ गया, 0 आ गया, तो इसलिए x square का गुनांग जो है, हम लोग क्या लिखते है, 0 लिखते है, अब उसके बाद 35 नंबर, तो 35 में हम लोग क्या देख रहे हैं, कि x बर 0 है, तो बहुपद p x का मान निकालिए, यह आपका किसका मान निकालना है, यहाँ पर देख लीजिए, यह आपको निकालना है, 5 x minus 4 x square और पलस 3 का मान निकालना है, तो इसमें x के जगह पर 0 रख देंगे, तो 5 गुना 0 माइनस 4 गुना 0 का 2 square जोड 3, तो 5 गुना 0 होता है, चार गुना 0, 0 होता है, जोड 3 पलस 3 equal to 3 हो जाएगा आंसर, तो 3 हम ढूंडते हैं कहाँ पर हैं, तो 3 हमको 2 में मिलता है, यही आंसर हो जाएगा आपका, इसके बाद हमारा question number, यह question number आपका 35 के बाद 36 नमर, तो 36 नमर में देखिए क्या कह रहा है, तो 36 नमर में हमको कहा, की x बराबर minus 1 है, अब बहुपद जो है, जिसको px से denote करते हैं, 5x minus 4x square plus 3 का मौन निकालना है, तो 1x के जगह पे हम लोग minus 1 रख देंगे, और यह 5 into minus 1 हो गया, minus 4 into minus 1 का square, अब plus 3, देख रहे हैं न, x के जगह पर हम लोग minus 1 रख देते हैं, और यह 5 गुना minus 1 तो minus 5 हो जाएगा, minus 1 का square जो होता है, वो 1 होता है, चुकि दू बार अगर minus 1 को गुना कर देंगे, तो यह plus 1 हो जाएगा, तो यही plus 1 हो गया, और यहाँ पर minus 5 minus 4 plus 3 minus 9 जोड 3 equal to minus 6, तो minus 6 हमारा answer आता है, जो की हमको 4 में दिया गया है, इसके बाद question number 37, 37 में x equal to 2 दिया गया है, और यहाँ बहुपद जो है आपका 5x minus 4x square plus 3 का मान निकालना है, तो इसमें क्या करेंगे, x के जगह पर हम लोग 2 रख देंगे, तो 5 into 2 हो गया, minus 4 into 2 का square हो गया, और उसके बाद plus 3 हो गया आपका, इसको solve कर देते हैं, यह आपका 10 हो गया, दू दू ना 4, 4 चो के 16 हो गया, जोड 3, तो यहाँ पर 10, 3, 13, minus 16, तो यह आपका minus 3 बच जाता है, 37 में हम लोग देखते हैं, minus 3 कहा है, तो 2 में हमारा minus 3 है, 38 में हमको देख रहा है, कि x बराबर 0 है, तो p x बराबर x square का मान निकालना है, तो यहाँ पर p 0 रख दीजिए, और 0 पर power 2 कर दीजिए, तो 0 पर कितना भी power डाल दीजिए, तो वो 0 ही होता है, तो भहिया यहाँ पर यह 0 हो जाएगा, इसका correct option जो है 1 हो जाएगा, 49 नमर में हम लोग देख रहे हैं क्या, कि y बराबर 1 हो, तो p y का मान आपको निकालना है, जो कि y square minus y plus 1 है, तो p 1 हम लोग रख देंगे, y के जगह पर 1 रख दिए, तो यहाँ से भी y को भगा के 1 रख देंगे, अब फिर यहाँ भी 1 रख देंगे, यह plus तो हटेगा नहीं, जसका, plus 1 तो हटेगा नहीं, यहाँ पर दिखिए, 1 minus 1 plus 1, 1 plus 1 minus कट गिया, तो बच गिया 1 आपका, तो यहाँ जो है 49 नम्मर का answer 1 होता है, जो कि हमको 2 में देखने को मिल रहा है, इसके बाद लास्ट आपका 40 नम्मर का problem, x बराबर 1 है, और यहाँ बहुपद जो है आपका दिया गया है, 5 x पर पावर 3 minus 2 x का square plus 3 x minus 2, अब यहाँ x के जगह पर आप 1 रखिए, तो 5 into 1 पर पावर 3 minus 2 into x के जगह पर 1 रख दिये, 3 into 1 minus 2 हो गिया, तो यहाँ 5 गुना एक तो 5 हो जाएगा, 2 को एक को कितना भी गुना करेंगे तो हमरा 2 ही बचेगा, plus 3 minus 2 हो गिया, 2 plus 2 minus 4 हो जाएगा, और 5 plus 3 जो है 8 हो जाएगा, 8 में 4 घटने से आपका 4 मिलता है, तो 4 हम देखते हैं कहां पे हैं, इस 3 में answer है, तो इस तरह से हम लोग 40 question इसमें solve कर चुके हैं, और उसके बाद के problem को हम लोग next video में solve करेंगे, इसी के साथ इस video को मैं विराम देता हूँ, मिलते हैं हम लोग next video में, जै हिंद जै भारत